हलो गाइस वेलकम टू पूरी पड़ाई तो आज हम देखेंगे html फॉर्मेटिंग html फॉर्मेटिंग करने के लिए html आपको काफी सारे tag प्रोवाइट कराता है जिसमें कि आपके पास पहला tag है b tag bold tag the html b element defines bold text without any extra importance तो b tag हमारा क्या करता है किसी भी text को bold कर देता है मैं आपको एक example देता हूँ जैसे this text is bold तो अगर आप इसमें b tag लगाएंगे तो ये text जो है वो bold हो जाएगा चलिए मैं आपको एक example देता हूँ अभी हम notepad खोल रहे हैं notepad में हमारा ये this text is bold लिखा हुआ है ये this text is bold जो है वो paragraph में लिखा हुआ है अगर हम इसे save कर देते हैं test 30.html के नाम से हमने इसे save कर दिया है जो कि already save है save करने के बादे से हम open करेंगे open आप किसी browser में कर सकते है open करते ही ये लिखा हुआ है this text is bold बड़ ये bold नहीं हुआ है तो हम क्या करेंगे हम अपने notepad पर जाएंगे क्योंकि हम इसमें bold b.tech हमने इसे use ही नहीं कर आ है तो हम इसे use कर सकते है b.tech को starting tag आप लगाएंगे b.tech और आप ending tag लगाएंगे ये आपका bold जो है वो b.tech के अंदर आ चुका है अब ये bold जो text लिखा हुआ है वो अपका bold हो जाएगा इसे हम करके देखते हैं practically इसे हम save करते हैं save करने के बाद अपने browser में जाते हैं उसे refresh करते हैं reload this page अब यहां पर देख सकते हैं अब ये चीरे bold हो चुकी है ठीक है तो ये तो हमारा था पहला bold tag second अपना हम tag देखते हैं जिसमें की हमारा है strong formatting strong tag the stml strong element defines strong tags without added cementing strong importance with added sorry the stml strong formatting strong formatting आपका क्या करता है किसी भी text को किसी भी text को ये strong कर देता है अगर आप this text strong लगाएंगे तो ये चीजें strong कर देगा text को strong कर देगा हमें example लेते हैं जिसी की आपको और समझ में आएगा notepad में जाते हैं इसके बड़ ये बना हुआ है अभी इसको हम क्या करते हैं strong करते हैं s-t-r-o-n-g strong ये हमारे starting drag लग गया और ending drag लगाने के लिए हम forward slash लगाएंगे s-t-r-o-n-g strong लगाएंगे और इसे हम save करेंगे save हम कर रहा है html14.html ये html.html इसलिए लगाया है क्योंकि हमें html फाइल में इसे convert करना है इसका extension है save करते है save करने के बाद हम इसे open करके देखते है test14.html open with google chrome अभी यहाँ पर देख सकते है this text is strong ये strong हो चुका है text अभी आप देखेंगे कि हमने जो पहले bold कराता और strong कराता ये approximately similar दिखाई दे रहे है approximately similar दिखाई दे रहे है क्योंकि ये similar ही है बस इसमें difference क्या है मैं आपको difference बताना चाहता हूँ आपने यहाँ पर चलते हैं यहाँ पर इसमें लिखा हुआ है bold में लिखी जाएगी टेक्स में आपको जो फाइल लिखी जाएगी जब आप किसी company में submit करेंगे या फिर अपने लिए इसे बनाते हैं तो सिर्फ ये इसका difference ये है कि आपका bold जो है वो दिखाता है कि ये bold है सिर्फ bold है और कोई importance नहीं है इस text का और नीचे वाला strong ये दिखाता है कि इसका importance है कुछ इस text का ठीक है अभी हम एक example देखते है जैसे कि Wikipedia है Wikipedia भी ये bold और strong tag यूज करती है जैसे कि हमारा India खुला है हमने इसमें आपका ये देखिए हाँ यहाँ पर आप देख सकते हैं India जो इंडिया लिखा है वो bold tag से लिखा हुआ है बाकी सारा paragraph से लिखा हुआ है फिर यहाँ पर Republic of India भी bold tag से लिखा हुआ है तो इस तरह से practically example हम देख सकते हैं कि काफी लोग काफी जगे इस bold tag को यूज करते हैं और strong tag को यूज करते हैं So thank you guys meet me on our next video तब तक के लिए good bye Your feedback is valuable for all So please comment Like and share with your friends Thank you